Like the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video updates.
Hello दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं निधि और आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा एक होम रेमेडी लेके आई हूं जो सफ़ेद बालों को बहुत ही क्विकली कवर कर लेगा, बहुत ही क्विकली उनको सफ़ेद बालों को काला करने में हेल्प करता है। और ये जो होम रेमेडी है ये बहुत ही जल्दी भी बन जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या क्या चीज़ें इसमें लगती है। तो सबसे पहला जो चीज़ है वह है हमारा आंवला पाउडर। यहाँ पर मैं डेढ़ चम्मच आंवला पाउडर यूज़ कर रही हूँ। जगह पर मेन इंग्रेडिएंट है, यहाँ पर मैं इक्वल अमाउंट ऑफ काली मेहंदी भी ले रही हूँ। आप अगर आप दो चम्मच आंवला पाउडर ले रहे हैं तो आपको दो चम्मच ही काली मेहंदी लेना है। आपके पास काली मेहंदी नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स है, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं या फिर आप किसी भी किराना स्टोर या फिर पंसारी के दुकान में जाइएगा, आपको मिल जाएगा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम यहाँ पे डालेंगे जो हमारा तीसरा चीज़ है वो है लौंग। जी हाँ, लौंग। यहाँ पे हम चार लौंग का यूज़ कर रहे हैं, लौंग यानी कि क्लोव्स। इसको अच्छे से हमने कूट लिया है और बहुत इजीली कूट जाता है और उसके बाद हम इसको ऐड कर लेंगे। अब जो हमारा चौथा चीज़ है वो है एलोवेरा जेल। हाफ चम्मच एलोवेरा जेल ऐड करना है और इन सबको मिक्स करने के लिए मैंने यहाँ पे कॉन्कॉक्शन रेडी रखा है जो कि कॉफ़ी और चाय पत्ती का है। इसे धीरे धीरे अच्छे से ऐड करते हुए मिक्स कर लेना है ताकि जो हमारा हेयर पैक है वो एक अच्छा स्मूथ से टेक्सचर में आ जाए, एक हेयर पैक कंसिस्टेंसी में आ जाए। ये सारी चीज़ें जो है बहुत ही अच्छा वर्क करती है सफ़ेद बालों पे। अगर आपको प्री मेच्योर की भी प्रॉब्लम है और अभी अभी आपका बाल पकना स्टार्ट हुआ है, सफ़ेद होना स्टार्ट हुआ है, तो आप इस होम रेमेडी को कम से कम वीक में एक बार ज़रूर ट्राई करें और देखिएगा बहुत जल्दी आपकी जो आ, मतलब इनिशियल प्रॉब्लम्स है, सफ़ेद बाल अभी स्टार्ट हुआ है और आपने सोचा है कि आप कलर करोगे, केमिकल वाला डाई करोगे, तो बिल्कुल मत कीजिएगा। बिल्कुल इसी तरह इस होम रेमेडी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी आपको असर दिखेगा। और मैं बता देती हूँ सारी जो चीज़ें हमने इसमें ऐड की है, सारी जितनी भी चीज़ें वो काफ़ी पिगमेंटेड है, आपके बालों में एक अच्छा कलर देने में बहुत हेल्प करता है। साथ ही हमने क्लोव्स डाला है। क्लोव्स में एक अपनी गर्मी होती है, उसकी तासीर जो होती है आप सब जानते होंगे गर्म होती है। और यही कारण है कि जिस भी हेयर पैक में, जिस भी हेयर ऑयल में अगर आप जो सफ़ेद बालों को काला करने में हेल्प करती है उसमें लौंग का अर्क या लौंग अगर आप डालते हो तो बहुत ही अच्छा आपको और बहुत क्विकली रिजल्ट दिखाता है। तो हमारा हेयर पैक रेडी हो गया है। लगाने का टाइम दो घंटे, कम से कम आप दो घंटे तक अपने बालों में लगा के रखो और शावर कैप लगा लो। सेम डे शैम्पू मत करना, कोई सा भी हेयर ऑयल हैवी ऑयलिंग कर लो, नेक्स्ट डे शैम्पू कर सकते हो। और इस तरह से आपका जो हेयर पैक है रेडी हो गया है। मैं इसको ओवरनाइट रखने वाली नहीं हूँ, जैसे कि मैंने बताया बहुत ही क्विकली बन जाता है। तो मैं इसको कम से कम 10 से 15 मिनट रखूँगी, उससे ज़्यादा नहीं, या फिर बहुत होता है तो हाफ एन आवर रखूँगी, क्योंकि बात वही होगी। अगर आप ओवरनाइट भी रखोगे तो भी ये उतना ही रिजल्ट देगा, या फिर अभी जस्ट आप लगा लोगे तो भी उतना ही रिजल्ट देगा। बट मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को मिक्स करा है, तो मैं चाहती हूँ कि थोड़ा टाइम लगे ताकि वो सब कुछ एक साथ मिक्स हो जाए। तो मैंने आधा घंटा इसको स्टैंड बाई पे रखना है, फिर मैं इसको अपने सर में अप्लाई कर लूँगी। और ये जो प्रोसेस है ना, आपको वीक में एक बार तो करना ही है। और जो मेहंदी है, आपको लग रहा होगा कि स्मेल करती होगी काली मेहंदी, ये हमारा नेचुरल मेहंदी है और जो नेचुरल मेहंदी का स्मेल होता है बिल्कुल उसी तरह है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। और चलती हूँ, मिलूंगी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।